हेलो दोस्तों, आज के इस video में आपको बताने वाला हूं, अगर आपने पहले से ही voter id card बनवाया हुआ है तो आपके voter id card जो भी आपको मिला हुआ है बना करके, उसमें अगर आपका कोई भी गलती हो गई है, जैसे कि आपका नाम गलत है या आपका जन्म तिथि गलत है या आपके फादर्स का नाम गलत है या आपका एड्रेस गलत है या आपको अपना फ़ोटो को अपडेट करवाना है, दूसरा फ़ोटो लगवाना है, कुछ भी आपको सुधार करवाना है आपको अपने voter id card में, तो आप किस प्रकार से घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से कर पाएंगे, आज के इस video में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर से वोटर हेल्पलाइन नाम के एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना होगा, इंस्टॉल करना होगा। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर रहा हूँ वोटर हेल्पलाइन नाम का एप्लीकेशन को, तो आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको सिंपली इसे ओपन कर लेना है। जब आप इसे फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आपको I agree पर क्लिक करना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अगर आप पहले से इसे यूज करते हैं तो यहाँ पर आपने अकाउंट बनाया है तो अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप नहीं बनाए हैं तो यहाँ पर आपको एक नया बनाने के लिए आपको यहाँ पर न्यू यूजर का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर आप क्लिक करके नया एक अपना आईडी बना सकते हैं। यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल करके सेंड ओटीपी पर क्लिक करिएगा तो आपके ओटीपी जाएगा मोबाइल पर। उसके बाद ओटीपी को डालने के बाद आपका अकाउंट बन जाएगा। उसके बाद अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो नीचे में आपको स्किप लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर भी क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना आईडी और पासवर्ड डाल लेता हूँ और यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मैंने डाल लिया है। उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पर लॉगिन हो जाऊँगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर कोई भी correction कराने के लिए सबसे पहले आपको फॉर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं फॉर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको correction of entire form eight वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। उसके बाद इस प्रकार का आपके सामने ऑप्शन आएगा। यहाँ पर आपको अपना नाम टाइप करना है, जो कि आपका voter id card पर आपका नाम है। यहाँ पर आपको अपना नाम फिल कर देना है। उसके बाद आपको ओके के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आएगा, जैसे कि देख सकते हैं हेलो आपका नाम लिख करके आएगा, लेट स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर अगर आपका voter id card का नंबर आपके पास है तो यस पर क्लिक करना है, नहीं तो नो पर सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर मेरे पास voter id card का नंबर है तो यस पर क्लिक रहने देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है please enter your voter ID number. यहाँ पर आपको अपना voter id card का नंबर डाल देना है। उसके बाद फेच डिटेल्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए you have found this record, आपके voter id card details found कर लिया है। यहाँ पर बोल रहा है कि आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है, तो करिए। तो यहाँ पर मैं कर दिया हूँ। उसके बाद आपका voter id card का जो भी डिटेल्स है सारा कुछ यहाँ पर ले लेगा। यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको सिंपली नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार का ऑप्शन आएगा कि यहाँ पर आप क्या चीज़ में correction कराना चाहते हैं, यहाँ पर उसका आपको सेलेक्ट करना होता है।
तो यहाँ पर आपको जो भी सेलेक्ट करना है, जो भी मतलब correction कराना है, उसके सामने बॉक्स पर टिक आउट करना है। जैसे कि मुझे नाम में correction करना है तो नाम के ऊपर क्लिक कर लिया हूँ। उसके बाद अगर आपको फादर्स नेम का correction कराना है तो आपको अपने फादर्स नेम के सामने जो बॉक्स बनाया हुआ है यहाँ पर क्लिक करना है। तो उसके लिए आपको नेम ऑफ रिलेटिव का ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और और टाइप ऑफ रिलेशन पर आपको क्लिक कर देना है। तो अगर आप फादर्स का नाम या किसी मदर्स नेम या पत्नी का नाम या पति का नाम में correction करना चाहते हैं तो नेम ऑफ रिलेटिव्स पर क्लिक करने के बाद रिलेशन वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके नेक्स्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर इंटर योर नेम का ऑप्शन में आपको अपना नाम यहाँ पर फिलअप कर देना है। जैसे कि मुझे correction कराना है तो मैं अपना नाम यहाँ पर डाल दूंगा। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करते ही हिंदी में यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पर आप, आप आपको लग रहा है कि ये हिंदी में नाम आपका सही नहीं है तो आप अपने कीबोर्ड की मदद से इसे सही कर सकते हैं, अन्यथा आप इसे गूगल से भी टाइप करके यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ये कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे में सर नेम मिलेगा, सर नेम का ऑप्शन। तो अगर आपका कोई दूसरा नाम है तो यहाँ पर आप फिलअप कर सकते हैं, अन्यथा इसे आपको खाली छोड़ देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है और नीचे में यहाँ पर पूछ रहा है नेम ऑफ रिलेटिव का। तो यहाँ पर आपको नेम ऑफ रिलेटिव वाले ऑप्शन में आ जाना है और जो भी आप correction करना चाहते हैं, जैसे कि मैं अपने फादर्स नेम में correction करना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं अपने फादर्स का नाम फिलअप करूँगा। आप जिसका भी यहाँ पर correction करना चाहते हैं यहाँ पर नाम फिलअप कर देना है। तो जो भी आपका सही नाम है आपको यहाँ पर फिलअप करना है, जो आप सुधार कराना चाहते हैं। यहाँ पर मैं फिलअप कर दिया हूँ और फिलअप करने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हिंदी में ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। यहाँ पर आपको देख लेना है, चेक कर लेना है कि हिंदी में जो नाम फिलअप हुआ है वो सही है। अगर सही है तो आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर जाना है और यहाँ पर आपको पूछ रहा है कि लास्ट नेम ऑफ रिलेटिव यहाँ पर पूछेगा, यानी कि जो आपका जैसे कि फादर्स नेम में मेरा correction कराना है तो फादर्स का नाम जो कि मेरे voter id card में गलत है लास्ट वाला, उसको यहाँ पर फिलअप करना है। तो मैं यहाँ पर फिलअप कर लूँगा। तो यहाँ पर आपको फिलअप कर लेना है जो भी आप correction करना चाहते हैं, फादर्स नेम, हस्बैंड नेम या वाइफ नेम में। तो यहाँ पर मैं अपने फादर्स का नाम जो गलत है मेरे voter id card में, तो यहाँ पर मैं फिलअप करूँगा। तो सिंपली मैं यहाँ पर फिलअप कर लेता हूँ। फिलअप करने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर ऑटोमेटिक हिंदी में फिल हो जाएगा, इसे आपको एक बार चेक कर लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है टाइप ऑफ रिलेशन का, और यहाँ पर आपको रिलेशन बताना है जिसका आप correction करना चाहते हैं, फादर्स, मदर, हस्बैंड, वाइफ या गुरु, अदर्स। यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पर फादर सेलेक्ट करूँगा क्योंकि मैं अपना फादर्स नेम में भी correction कराना चाहता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना एक मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है। तो यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर टाइप करूँगा।
और मोबाइल नंबर देने के बाद आपको नेक्स्ट में यहाँ पर आपको एक प्रूफ में फोटोग्राफ यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा डॉक्यूमेंट्स, यानी यहाँ पर अपना जो फादर्स नेम करेक्शन कराना चाहते हैं और अपना नाम करेक्शन करना चाहते हैं उसके लिए आप कौन सा डॉक्यूमेंट्स देना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको उसका फ़ोटो एक लेकर के यहाँ पर अपलोड करना है। तो यहाँ पर मैं अपलोड कर लेता हूँ। यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं मैंने नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आएगा नेम ऑफ द एप्लीकेंट का। तो यहाँ पर आपको फिर से अपना नाम फिलअप कर देना है। तो यहाँ पर मैं अपना नाम फिलअप कर लेता हूँ। उसके बाद प्लेस के ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको अपने गाँव का नाम डाल देना है या तो अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम इसमें फिलअप कर देना है। तो यहाँ पर मैं अपना गांव का नाम ही यहाँ पर डाल लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने डाल लिया है। उसके बाद आपको फाइनली यहाँ पर डन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं सिंपली डन डन के ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने फॉर्म का जो भी प्रीव्यू है फॉर्म का वो खुल करके आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर में जो भी प्रीव्यू है यहाँ पर आपका जो voter card में पहले से है वो यहाँ पर शो करेगा। नीचे में जो आप सुधार किए हैं यहाँ पर दी करेक्शन, यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ से आपका जो भी करेक्शन होने वाला है ये सारा कुछ शो करेगा। तो यहाँ पर आपको एक बार सही से आपको चेक कर लेना है। उसके बाद आपको इस फॉर्म में आपको सबसे नीचे आना है। तो यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो देख पाएंगे कि यहाँ पर आप जो भी डॉक्यूमेंट्स देने वाले हैं सुधार के लिए यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स शो करेगा। उसके बाद आपको फॉर्म को सबसे नीचे लास्ट में आ जाना है। तो यहाँ पर मैं सबसे नीचे आ जाता हूँ और यहाँ पर आने के बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर नीचे आ चुका हूँ और फॉर्म को एक बार चेक कर लिया हूँ, आपको भी कर लीजिएगा कि कोई भी गलती नहीं है। उसके बाद कन्फर्म पर क्लिक कर देना है। कन्फर्म पर क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ पर सेविंग का ऑप्शन आएगा, आपको वेट कर लेना है। उसके बाद आपके सामने देखिए यहाँ पर थैंक यू का मैसेज आ जाएगा और यहाँ पर आपका रेफरेंस आईडी भी जनरेट हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं एप्लीकेशन हैज़ यहाँ पर सबमिटेड लिख रहा है, सक्सेसफुली हो गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका यहाँ पर रेफरेंस आईडी नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए। उसके बाद ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप इसके होम पेज पर आ जाएंगे एप्लीकेशन के। यहाँ पर अगर आप कभी भी अपना स्टेटस चेक करना चाहते हैं कि सुधार हुआ है या नहीं, तो आपको थ्री लाइन पर क्लिक करके यहाँ से एप्लीकेशन ऑफ स्टेटस से यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अप्लाई फॉर्म के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करते ही आपका यहाँ पर रेफरेंस आईडी आ जाएगा। आपको सिंपली एक बार रेफरेंस आईडी पर क्लिक करना। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा ये स्टेटस खुल कर आ गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर स्टेटस अपना चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना voter id card में कोई भी करेक्शन करा सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, अपने दोस्तों के पास शेयर करिए और कोई भी कन्फ्यूजन हो तो comment करके पूछ सकते हैं।